सीउ सेना के सानसस संजेराउत की जवाणत को रद करके एक बर फिल से जेल में भेजने को लेकर कोड के जज़ कि तरफ से एक बहुत ही बड़ी अपडेट आ रही है आखिरकार कोट के जज़ का जो फाइनल डिजिजन है उसको लेकर जो अपडेट आ रही है उसमें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ आप सब को पता ही होगा कि सीव सेना के सांसत संजे राउत को पात्रा चाल केस में दस जार पैतिस करोण रुपय के घोटालाई करने के आरोप में गिरपतार किया गया था और Central Agency ED ने जब इनको गिरपतार किया पूश्टाच इनसे होने के बाद इन्होंने सबूर जब इन्होंने नहीं दिखा पाए उसके बाद फाइनली इनके खिलाब में कारवाई करते हुए Central Agency ने इनको गिरपतार कर लिया था उसके बाद इनको कई दिन जुडिशल कश्ट्री में रखने के बाद जेल में भेज दिया था जहांपर आर्थर रोट जेल में ये लगातार 102 दिनों तक जेल के अंदर रहे और यहीं नहीं खुद जो है सिवसेनाकिसांस संजेराउत ने जब जेल से वो बाहर आएं तो उन्होंने NDTV से मीडिया से बात करते हुए इस बात का खुलासा किया और उनके द्वारा दावा किया गया कि उनके साथ में बहुत ही चीजे गलत हुई है वो भी जेल के अंदर जो की नहीं होनी चाहिए जबकि कोर्ट में के जजज ने जब फैसला सुनाया और उनको जमानत दिया तो सीधे सीधे बोला कि ये जो गरबतारी होई थी ये पूरी तरह से इल्लीगल थी और यहां पर उनकी कोई गलती नहीं थी जान भूच के उनको गरबतार किया गया था लेकिन इन सब चीजों के बीच में एडी ने एक बड़ा कदम उठाया और एक बड़ा कदम उठाते हुए संजे राउत के खिलाप में कारवाई करते हुए मुंबई हाई कोट का रुक कर लिया उस टाईम तो कोट के जजड ने जो है फानल डिसीज़न नहीं सुनाया लेकिन उड़ कोट के जजड ने ये जरूर बोल दिया कि ठीक है हम आपकी आजगा पर सुनवाई करेंगे जिसके बाद कोट के जजज ने सीधे सीधे संजे राउत को बोला कि वो जल से जल जवाब दाखिल करें कि आखिरकार उनकी जो जमानत दी गई है स्पिचल कोट के दोरा उसको हम रद क्यों ना करें और साथ में ही E.D. को भी संसोधी त्याज का दाखिल करने के लिए बोला गया जिसके जस्ट बाद E.D. ने भी तुरन थी अपनी एक संसोधी त्याज का दाखिल की और साथ में ही संजे राउत ने भी जैसा कि कल ही आपको बताया था मैंने कि संजे राउत ने भी अपना बयान जो है अपना एक लिखित स्टेट्मेंट जो है वो कोट के सामने पेश कर दिया अपना जवाब जो है उन्होंने दाखिल कर दिया कि आखिरकार उनकी जमानत को क्यों रद नहीं करना चाहिए और इधर जो है सेंटरल एजनसी एडी ने भी अपना संसोधी त्याज का दाखिल करते हुए सक्स सक्त मांकी और तुरंत बोला की तुरंती संजेराओत का जो जमानत है इसको रद करके इनके खिलाप में कारवाई करने की इजाज़त दी जाए जिससे कि हम इनको गिरबतार कर सके फाइनली कोट के जज़ ने बोला था कि इस पर जो है हम जलती सुनवाई करेंगे 25 नवंबर को इस पर सुनवाई करेंगे और आज जो है 25 नवंबर है और फाइनली अभी जैसा कि अपडेट आ रही है उसमें बताया जा रहा है कि कोट के जज़ ने फाइनली इस याज का प पर सुनवाई करने के लिए हामी भर दी है और आज जो है इस याज का पर सुनवाई हो रही है जैसा कि अभी अपडेट आ रही है उसमें बताया जा रहा है कि इडी की तरफ से पेस हुए वकील अनिल सिंग स्वालिशिटर जनरल जो है वहाँ पर पहुचे हैं और अपनी तरफ से इडी की तरफ से जो है अपने सारे के सारे सबूत कोट के सामने वन बाई वन करके पेस कर रहे हैं और साथ में ही इदर संजीराउद की तरफ से संजीराउ के बाद एक बड़े सबूत दिखाने की बात किल रही है जिसकी विज़ासे इस बार फिर से संजे राउत की मुझकि ले बढ़ने वाली है और इस में जैसा कि अपडेट आ रही है उसमें दावा कया जा रहा है कि राउत की जो जमानत है जो दी गई है इस पेसल कोड़ के के सामने लेकर पहुंचे हैं यही एक में डीजन है जिसकी वजह से संजे राउत के मुश्किले बढ़ चुकी हैं यहां तक कि कोट के जजज के सामने लास्ट टाइम जब एडी ने अपनी संसोधी त्याजका दाखिल की थी तो उसमें बताया था कि संजे राउत के खिलाप मे हमने जो डॉक्यमेंट समिट किये हैं जो सबूत पेस किये थे उसको लेकर कोट के जजज ने इसको बिना देखे ही सीधे सीधे फैसला सुना दिया जो की पूरी तरह से गलत है इसलिए हम चाहते हैं कि कोट के जजज जो मुंबई हाई कोट के जजज हैं पहले हमारे सारे के जमानत को रद कर दिया जाए और हमें परमीशन दिया जाए कि हम जो है जाकर संजेराउट को गिरबतार कर लें बाइदाबे अभी इस जाच का पर सुनवाई चल लही है और साम तक इस पे कोड की तरफ से कोड के जच की तरफ से फाइनल डिसिजन सुना दिया जाएगा कि संजेराउट के मुश्किले बढ़ सकती है उसके बावजूद भी संजेराउट जो है मानने को तयार नहीं है और लगातार उनके दोरह एक के बाद एक बड़े स्टेट्मेंट दिये जा रहे हैं महारास्टा में जिसके जासे महारास्टा की राजनीती काफी ज़्यादा गर कामी नहीं कर सकता संस्ता में मनमर्जी की नियुक्ति जो हो रही है वो लोक तंत्र अगर ऐसा चलता रहा तो लोक तंत्र नहीं होगा मतलब कि यहां पर इलेक्शन कमिशन के ओपर सीधे सीधे सीव सेना किसान साथ संजेराउट के दोरह सवाल उठाया गया है और उनके जो है सीधे सीधे सवाल उठाये गये हैं बाइदावेट जो भी चीजे हैं लगातार संजेराउट के मुश्कले बढ़ने के बावजूद भी और दावा किया जा रहा है कि संजेराउट का जमानत याज का रद भी कर दी जाएगी उसके बावजूद भी संजेराउट किसी भी बड़े स्टेटमेंट देने से माबाज नहीं आ रहे हैं यहां तक कि सिवसेना किसांस संजीराउथ जिनको खुद भी इस चीज का आभास हो चुका है कि उनकी जमानत याज का रद्ध हो जाएगी इसलिए उन्होंने दो दिन पहले जब मीडिया से बात किया था तो मीडि परसेंट गिर जाएगी लेकिन उसके बावजूद भी उनके दारा ये भी दावा किया गया कि यह जरूरी नहीं कि उस टाइम जिस टाइम ये गॉर्मेंट गिरे देवेंट फड़न बीज और साथ में ही एक ना सिंदे की उस टाइम मैं जेल में ना रहूं बलकि बाहर और हो सकता है कि मैं उस टाइम जेल के अंदर ही रहूं लेकिन जो भी हो मैं जेल के अंदर रहूं या जेल के बाहर उससे फरक नहीं पड़ता लेकिन हाँ देवेंट फड़न बीज और एक ना सिंदे की सरकार जो है वो दो महीने बाद 100% गिर जाएगी ये स्टेटमेंट द दिया गया कि हो सकता है कि वो जेल के अंदर रहें इसलिए जैसा कि सूतरों से इडी की सूतरों से अपडेट आ रही है उसमें दावा क्या जा रहा है कि आज 99% चांसे से कि संजी राउत की जो जमानत है उसको रद्द कर दिया जाएगा कोट के दोरा और उनको एक बार फिर